हलो वाईज, आप सभी साथियों का सौगत है, आपके अपनी YouTube चैनल टॉपकर्शिन पर तो आज सुप्रिम कोट में सुनवाई हुई उसके बाद से जितने भी बेड़ के छात्रें वो काफी ज़्यादा नाराज दिखे, अभी मैंने एक वीडियो भी डाली थी जिसमें मैंने एक आता कि जो सरकार है उसके केस को वापस ले लिया है, उसके बाद से आप लोगे कमेंट आ रहे हैं कि अब हम क्या करें, अब हम मर जाएंगे, यह हो जाएगा, बहुत सारे निगेटिव कमेंट आप लोगे आ रहे हैं, तो सबसे बहले मैं आपको इस वीडिय आज होनी थी, पूरे भारत देश के छात्रों की नजर थी कि आज जो है बेड के लिए कुछ अच्छा होगा, बट बेड के लिए अच्छा कुछ नहीं हुआ, सरकार ने जो है, जो सरकार के तरफ से जो एडोकेट थे उन्होंने केस को वापस ले लिया, उसके बाद से आप सही नहीं है, यानि आप जो यहाँ पर लेकर रिक्वेश्ट आये हैं, ये बेंच उसके लिए बिलकुल भी सही नहीं है, आपको अगर सुनवाई करानी है, तो आप अनुरूद बोस जी की बेंच में जाईए, जिन्होंने इस केस को सुना था, वही बता पाएंगे कि इन ल को बता दूँ कि अगर अनुरूद बोस जी की बेंच में जाता, तो पहले इस सुनवाई में एक खारी जो सकता था, इसलिए जो बिहार सरकार की तरफ से जो वकील थे, उन्होंने समझदारी दिखाते हो ये किया, कि उन्होंने केस को वापस कर लिया, और उन्होंने ये कहा है, यानि उनकी जो कहने का मंसा था, उनके कहने का मंसा सीधा सीधा यही था, कि हम जो है, इसको हम फिर से जो है केस करेंगे, हम दुबारा इसको फ्रेस तरीके से त्यार करेंगे, और फ्रेस तरीके से हम केस करेंगे, और जो अपनी ड्रॉप्टिंग है, उसको अच्छे त बाहर हो जाते तो जो केस मैं आपको बता दूँ अभी बाहर नहीं हुआ है अभी जैसे इस्तिती बिहार को लेकर बनी है पूरे देश को लेकर के बनी है कि सुप्रिम कोड का जो आडर 11 अगस्त को आया था वो कब से लागू होगा तो उसके लिए आप लोगों को मैं बता तो वो स्टार्टिंग से सुनवाई कराए जाएगी यह नहीं कि बीच से सुनवाई होगी अब फिर से सुनवाई होगी कि बीड प्रात्मी में रहेगा कि प्रात्मी में नहीं रहेगा तो आप लोगो घबडाने की जरूवत नहीं है हाला कि बिहार सरकार की तरफ से या बि अगर उसको डिस्पोज कर देती, रिजेक्ट कर देती, एकदम निरस्त हो जाता वो केस, तब कमाना जाता कि आप बाहर हो चुकिए, अगर सरकार ने केस वापस लिया है, इसका मतलब वो नई प्लानिंग के थैत, आप फिर से सुप्रिम कोट में केस करेगी, तो ये रही आज की अपडेट, बाकि 13 तारीक को एक और आहम सुनवाई होने वाली है, उस पर भी पलपल की अपडेट के लिए आप चैनल को सब्क्राइब करें, जहीं,